हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। मैं हूं visvaa। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft excel में unwanted न्यूमेरिक कैरेक्टर कैसे हटाते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर ये डेटा देख सकते हैं, यहाँ पर नाम के बीच में आपको कई सारे न्यूमेरिक कैरेक्टर यानी कि नंबर्स दिखाई पड़ेंगे। ठीक है, तो अगर इस तरीके का डेटा है और आप न्यूमेरिक कैरेक्टर एक साथ हटाना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ ऊपर के रिबन में इंसर्ट टैब पर जाएंगे। ये रहा इंसर्ट टैब, इस पर क्लिक कर दीजिए। नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। राइट साइड में आपको गेट एड इंस करके ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो इस तरीके का एक छोटा सा विंडो ओपन होगा। अब यहाँ पर हमें सर्च में रिमूव लिखना है। ठीक है, सॉरी रिमूव टाइप करना है। ये देखिए सर्च है, यहाँ पर हमको टाइप करना है रिमूव। ठीक है, उसके बाद यहाँ सर्च पर क्लिक कर दीजिए। तो जब आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राइट साइड में कई सारे ऑप्शन दिखाएगा। बस थोड़ा सा वेट करिएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर हमें ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, रिमूव unwanted कैरेक्टर। ठीक है, और यहाँ पर ऐड का ऑप्शन है। ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, ये हमने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब राइट साइड में अभी आपको यहाँ पर ये दिखाई पड़ेगा। बस थोड़ा सा वेट करिएगा। ये देखिए, यहाँ पर राइट साइड में आपको ये दिख रहा है। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले ये डेटा सेलेक्ट करना है, यानी कि आप उस डेटा को सेलेक्ट कर लीजिए जहां से आप unwanted न्यूमेरिक कैरेक्टर हटाना चाहते हैं। तो हमने यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा डेटा सेलेक्ट कर लिया। ये देखिए, यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर जाइए और ये सेकंड वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए, रिमूव न्यूमेरिक कैरेक्टर। ठीक है, इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। अब नीचे रिमूव बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे डेटा में से सारे न्यूमेरिक कैरेक्टर हट जाएंगे। तो चलिए रिमूव पे क्लिक कर देते हैं। ये हमने क्लिक कर दिया, यहाँ पर यस पे क्लिक कर दीजिए। ये देखिए, अब आप देखिए यहाँ पर एक भी जो है न्यूमेरिक कैरेक्टर यहाँ पर आपको नहीं दिखाई पड़ रहा है। ठीक है, सारे नाम यहाँ पर आ गए।